नमस्कार भक्तो जैमा काली जानकारी छोड़ दिया है उसके कारण ये टोटका जो है धंक से नहीं हुआ अबीरवर के दिए टोटका करना है और टोटका करते समय आपको ये धीज़ का ध्यान लगना है कि शाम को आथ बजि़े के बाद ही आप ये करिए और करने से पहले आपको नहादो कर साब वस्ता धारन करने हैं और मन मंदिर में आपका शांत रखना है ताकि आपके मन में कोई चीज ना है सिर्फ उस व्यक्ति के ख्यालों के अलावा तो इस चीज का आपको ध्यान अखना है आपको पश्चिम के दरफ मुझ करके बैटना है लाल रंग का कपड़ा भी चाना है और लाल रंग की कपड़े पर आपको बैटना है और जब आप टोटका करें इस चीज का ध्यान नखे उसससे एक या दो गंटे पहले आपने कुछ पहले कम चुछा दस लोंग के पूरे पूरे दाने लेने हैं और इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो दस लोंग आपने लिये हैं वक्तों और दस के दस लोंग विल्कुल साफ सुतर हो जिनके उपर टोपी हो इस तरह से फूल बना हो कहीं से खंडित ना हो इस चीज़ का ध् खिड़े ना मतलब इस तरह बिखरे ना यह लोंग जो है साथ ने रहे दस के दस लोंग उसके बाद भक्तों आपने क्या करना है कि यह जो दो लोंग यह दस लोंग है भक्तों इन दस लोंग को आपने इस कपड़े में इस तरह से बांध लिया ठीक है उसके बाद आपने ए की एक तस्वीर सामने रखनी है जिस व्यक्ति को अपने वश में कर रहा है ना वक्तो उस व्यक्ति की एक तस्वीर सामने रख दीजी और तस्वीर सामने रखने के बाद वक्तो आपने क्या करना है कि यह लॉंग आपने उस तस्वीर के उपर से मंतर का जाप करते हुए गुम काली कपालनी करीं करेंग करीं वश्चन फट्सWAHा इस मंतर का जाप आप sergeant ने लगातार सात मिनिट्ट तक करना है अब maintenance तक आप इस मंतर का जाप जब कर दे उसके बार दो आपने क्या करना है कि आपने पूरी रात इस पोटली को जिसमें आपने दस लॉंग डाली है इस पोटली को आपको अपने घर की छट पर रखना है और घर की छट पर रख दीजिए और सुबा उठी है पांच बजे पांच बजे इस चीज़ का ध्यान अगना है छे बज़े से पहले पहले उटना है बक्तो सुबह पांच बज़े उटके आपको उस व्यक्ति के घर की या तो छट पे इस लौंग को कैसे ना कैसे करके पहुँचा देजिए आप उसके घर के सामने जाकर या उसकी छट पे पहांग दीजिए या वक्तों आपने बिल्कुल उसके घर के मुख्या दरबार के उस व्यक्ति के मुख्या दरबार के घर के सामने इसको छोड़ दीजिए जैसे हैं कि वो व्यक्ति गेट को ले तो उसका सीधा ध्यान इस पोटली पर पड़े इस चीज़ का ध्यान रखना है या उस व्यक्ति की घर की छट के ओपर और इस चीज़ का ध्यान नके जब आप इसको फैंके तो आपने फैंकते समय आपने तीन बर उस व्यक्ति का नाम लेना है जिस व्यक्ति को वश्मे करना चाते हैं तो इस चीज़ का ध्यान नकिए या तो आप उसके घर की बिल्कुल च्छत में रख दीजिए या बिल्कुल घर के गेट के सामने रखना है ठीगा वक्तों यदि आप इतना सा काम करते हैं तो वक्तों यकीन मानियें जिस व्यक्ति के लिए आपने टोटका सिद्ध किया है अधर का आउसान उपाइए मस उमीद करते हूं बक्तों या नंबर हसा के कॉल करके अधिक जानकारी प्राप कर झाले इन दो बाखतां यामा टाले